फ्रेंज वेलकम आप सभी का मेरे यूटूब चैनल फोटो कैसे बनाए पर फ्रेंज आज के इस टुटोरियल में सीखेंगे टेक्स्ट वरेप कैसे किया जाता है किसी भी मोकब के उपर फ्रेंज जैसे मेरे पास यह बुक है और मैं इस पर कोई टेक्स्ट एडिट करना चाता हूँ तो उसको हम कैसे करेंगे लेकिन वो एडिटेबल टेक्स्ट होना चाहिए वो कैसे करेंगे आईए सीखते है सबसे पहले हमें करना क्या है यहां से शेप टूल लेना है इसको यहां आप से इस तरह से शेप करेंगे और यहां लेयर में जाके इसको डबल कलिक करके इसको वाइट कलर में चेंज करेंगे ओके करेंगे और फिर यहां से राइट कलिक करेंगे इसको समार्ट अबजेक्ट में कनवर्ट करेंगे और friends move tool लेंगे friends control T करेंगे और इसको control दबा के इस तरह से page के कोने पर मिलाएंगे च्यारो कोने आप photo को zoom इसकी यहां से opacity कम करके और अथ्छे से मिला सकते हैं फिर zoom करके photo को और control प्रेस करके और इस तरह से हम page के च्यारो कोने इस तरह से मिला लेंगे और फिर friends mouse से right click करेंगे wrap पे click करेंगे और यहां से friends इसको पकड़के इसको इस तरह से करेंगे इसको भी इस तरह से अपने page में set करेंगे नीचे से friends हमें इस line पे लेके आना उपर वाले page पे इस तरह से लेके आएंगे और फिर इसको पकड़के इस तरह से इस में लेके आएंगे और friends यहां से right पे click करेंगे अब friends double click करेंगे यहां आपने rectangle पे तो इस तरह से हमारा यह new shape आजाएगी अलग से और फिर हमें तूल इसमें जाना है type तूल में यहाँ से type तूल लेंगे और इस पे click करेंगे एक बड़ इसमें यह dummy time में text आ जाएंगे इसको बढ़ाने के लिए यहाँ जाएंगे type में यहाँ से इसको paste करेंगे अब इसको और भी बढ़ाने अब इसको और भी बढ़ाने के लिए Ctrl एक करके इसको select करना है Ctrl C से copy करना है और यहाँ पर click करना है और Ctrl V करके paste करना है तो यह हमारे test इसमें और बढ़ जाएंगे और friends अब यह जैसे इसमें बाहर की तरफ दिख रहा है तो इसे अंदर करने के लिए alt press करेंगे keyboard से और इसको हम इस तरह से अंदर की तरफ करेंगे इस तरह से यहाँ से right पर click करेंगे और file पर जाके friends save करना है save पर click करेंगे और अब हम आपको दिखाता हूँ अपनी books को तो देख सकते friends यह हमारी book में editable text इसमें आ चुकी है अब यहाँ से हमें इसको normal की जगह multiply करना है ताकि यह book के color में mix हो जाए और इसकी opacity को 100 पे कर देना तो friends आप देख सकते है यह हमारे पहले वाली book है और यह आपने जो भी text इसमें editable किये है वो है friends अगर इसका आप color change करना चाहते है तो यहाँ पर फिर से double click करेंगे और इसको हम यहाँ पर select करेंगे control A से इसको select करेंगे और यह control A से select करने के बाद यहाँ उपर color पर click करेंगे जैसे मैं इसमें blue color करता हूँ यहाँ से आप कोई भी color इसमें कर सकते हैं ok करेंगे ओके करने के बाद फाइल पे जाएंगे और सेव करेंगे और फिर अपनी बुक्स को चेक करेंगे तो फ्रेंज इस तरह से आम इसके कलर भी चेंज कर सकते हैं तो उमीद करता हम फ्रेंज वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक शेयर सस्क्राइब जुरूब करें थैंक यू